Hello students, welcome back. हम आ गए अपने पाठ topi shukla का प्रश्न अभ्यास लेकर। हमने पाठ आपको समझा दिया कि पाठ में कैसे कैसे क्या क्या हुआ। ये राही मासूम रजा द्वारा लिखा हुआ एक उपन्यास है जिसमें से एक अंश हमने लिया है। याद रखिए, जो भी हम अंश लेते हैं वो अधूरे रहेंगे, संपूर्ण कहानी नहीं होती। जैसे कि हमारे जीवन की कोई एक या दो घटना किसी जगह पर लिख दी जाए, ऐसा नहीं होता कि कहानी एक अच्छे शुरू होती है, बीच में मुश्किलें आती हैं, फिर एंड हो जाता है। तो उपन्यास बहुत बड़े-बड़े होते हैं, जब हम पूरे उपन्यास पढ़ेंगे तो उसमें हमें संपूर्ण कहानी मिलती है। लेकिन जब हम भाग पढ़ते हैं, यानी कि ये एक छोटा सा भाग लिया गया है, तो उसमें क्या होगा, कुछ कुछ घटनाओं का ही उल्लेख होगा। तो इसमें यही हुआ, टोपी की कुछ घटनाओं का उल्लेख था, कैसे उसका फ्रेंड बना, उसकी दादी के साथ लगाव, घर में किस तरीके से अलगाव हो रहा था, सारी चीज़ें, और ये सारी चीज़ें किस तरीके से उसकी स्टडी पे इफेक्ट डाल रही थी, कैसे वो फेल हो रहा था, स्कूल में भी उसका कोई साथी नहीं था। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमने एक पार्ट में पढ़ी। अब इससे रिलेटेड Question आंसर हमको पूछे जा रहे हैं। अब इन Question Answers को हम सॉल्व करना शुरू करते हैं कि कैसे कैसे और इनमें क्या क्या हमको लिखना है। तो पहला Question है, इरफान topi shukla की कहानी का महत्वपूर्ण हिस्सा किस तरह से है, क्यों है? क्योंकि इरफान एक अकेला ऐसा लड़का था जिसके साथ टोपी सबसे ज्यादा क्लोज था, वो अपनी सारी बातें शेयर करता था, सब कुछ होता था। तो यही चीजें आपको इसमें देखनी है कि कैसे वो एक दूसरे से दोस्त बने, कैसे वो, और फिर उसके बाद वो उससे बिछड़ भी गया था। तो हमसे सिर्फ उन्होंने क्या पूछा है, topi shukla की कहानी का मेन क्यों है वो, हमको वही चीज बतानी है। तो क्या दिया, इरफान और topi shukla अलग-अलग मजहब के होते हुए एक दूसरे से प्रेम रूपी अटूट बंधन में बंधे थे। टोपी की दोस्ती पहले पहल इरफान के साथ ही हुई थी। इरफान के बिना topi shukla की कहानी को समझा नहीं जा सकता है। इस तरह इरफान topi shukla की कहानी का अंश है, क्योंकि अगर हमें टोपी को समझना है तो सबसे पहले हमें इरफान को समझना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इरफान उसका पार्ट है, क्योंकि उसके साथ जो कुछ घटित हो रहा था वो इरफान के, इरफान के घर जाता था, उसकी दादी से मिलता था, फिर वहां से चीजें सीखता था, आता था, तो उसकी जीवन में वो घटनाएं घटती थी, इसलिए बहुत महत्वपूर्ण अंग था। आप चाहें तो इसमें इरफान की एक दो घटना, मतलब उसके साथ जो चीज हुई, जैसे में खाने की टेबल पे बैगन के भुर्ता के समय अम्मी शब्द का कह देना, तो वो भी कहाँ से हुआ, वो उसने कहाँ से किया था, उसका हुआ, उसने वो इरफान के यहाँ से सीखा था और वो घर पर आकर उसने बोला, जिसकी वजह से उसकी खूब पिटाई हुई थी। नेक्स्ट Question, इरफान की दादी अपने पीहर क्यों जाना चाहती थी? पीहर मतलब मायका, जो जहाँ शादी से पहले वो रहती थी। वो जमींदार की बेटी थी, तो बहुत शान और शौकत, रुतबा, जमीन, जानवर, खेत, सब कुछ था। हर इंसान को ये सब चीजें पसंद आती हैं, तो इरफान की दादी को भी पसंद आती थी। यहाँ पे क्या था, बंदिश, वो एक मौलवी की बीवी थी, तो उन्हें एक दायरे में रहना पड़ता था, सारे नियम कस्टम सब कुछ फॉलो करने पड़ते थे। कहाँ वो एकदम आज़ादी से रहने वाली और कहाँ यहाँ मौलवी से शादी हो जाने के कारण हर एक चीज़ नियम कायदे का फॉलो करना, तो वो एक डिफरेंस था। तो वही डिफरेंस को यहाँ पर बताते हुए हमको बताने क्या चीज दिया। इरफान की दादी जमींदारों के परिवार से आई थी, इसलिए वहां पर किसी भी चीज की कोई कमी ना थी, परंतु उनका विवाह मौलवी के साथ कर देने के कारण उन्हें पाबंदी में रहना पड़ता था। उन्हें पीहर का घी, दूध, कच्ची हवेली, वहां की स्वतंत्रता याद आती रहती थी, इसलिए इरफान की दादी को अपने पीहर जाना चाहती थी। तो हमने जो आपको बताया वही चीज इसमें है। पहले तो क्यों क्यों सारी चीजें डिफरेंट थी और फिर उसी के कारण उन्हें वो सब अपना पीहर याद आता था। फिर नेक्स्ट Question, इरफान की दादी अपने बेटे की शादी में गाने बजाने की इच्छा पूरी क्यों नहीं कर पाई? तो क्या था, इरफान की दादी का परिवार मौलवी का होने के कारण गाने बजाने की मनाही थी, इसलिए इरफान की दादी अपने बेटे की शादी में गाने बजाने की इच्छा पूरी नहीं कर पाई। तो ये इच्छा उन्होंने कब पूरी करी? जब इरफान पैदा हुआ था। खूब जश्न मनाया था, खूब नाची थी, खूब गाई थी। तो भाई मौलवी है, सिंपल शादी करनी है, पाबंदियों के साथ, ज्यादा गा और तो होता है ना, औरतों को ज्यादा नहीं करना है, नाचना गाना नहीं करना है, तो वो सब चीजें पाबंदियां थी, इसलिए वो अपने बेटे की शादी में ये सारी ख्वाहिशें पूरी नहीं कर पाई थी। नेक्स्ट, अम्मी शब्द पर टोपी के घर वालों की क्या प्रक्रिया थी? तो सबसे पहले जो हुआ था वो घटना लिखेंगे, फिर ये प्रक्रिया क्यों हुई थी। तो देखिए क्या लिखें, टोपी के घर वाले आधुनिक होने के बावजूद कट्टर हिंदू थे। भाई जाहिर सी बात है, हिंदू हैं तो कोई अम्मी बोलेगा तो खिलेगा, तो वही चीज यहाँ पर उन्होंने हुई थी कि जब वो कट्टर हिंदू होने के कारण उनको अम्मी बोले, अम्मी और मम्मी और माँ सब है तो एक ही, तो लेकिन चूंकि वो कट्टर हिंदूवादी परिवार से थे तो वहां पर अम्मी शब्द को लेकर बवाल हो गया था। अम्मी शब्द मुसलमानों के घर में प्रयोग होता है, पर टोपी के मुंह से अम्मी शब्द सुनते ही टोपी के घर वाले सख्ते की स्थिति में आ गए। उन्हें लगा कि, कि जैसे उनकी परंपरा और संस्कृति की दीवारें डोलने लगी। उन्हें लगा कि उनका बेटा बुरी संगति में फंस गया है। जब टोपी ने बताया कि यह उसने अपने दोस्त इरफान के घर से सीखा है, तो घर में उसकी खूब पिटाई हुई। अब वो कट्टर हिंदू थे, उनके घर में अम्मी बोला जाना मतलब उनकी संस्कृति पर प्रहार करना, इस कारण से उसकी पिटाई भी हुई थी। तो ये क्यों ऐसा हुआ था, ये चीज आप यहाँ पर लिखेंगे। फिर नेक्स्ट Question, 10 अक्टूबर सन 45 का दिन टोपी के जीवन में क्या महत्व रखता है? उस दिन क्या हुआ था, इरफान के पिताजी का तबादला मुरादाबाद हो गया था। तभी उसी दिन उसने ये कसम खाई थी कि वो किसी भी तबादले वाले, यानी जिनका जो ट्रांसफर होता रहता है, ऐसे किसी लड़के से शादी जो है वो दोस्ती नहीं करेगा। तो यहाँ पर क्या हुआ, 10 अक्टूबर सन 45 का दिन टोपी के जीवन में एक विशेष महत्व रखता था, क्योंकि उसी दिन टोपी के मित्र इरफान के पिता का तबादला हो गया था। उसका मित्र उसे छोड़कर मुरादाबाद चला गया और इसी दिन उसने कसम खाई कि वह तबादला होने वाले मित्र के साथ दोस्ती नहीं करेगा। इसी दिन से टोपी अकेला भी हो गया था और बाद में वह किसी से दोस्ती नहीं कर पाया था। तो ये सारी चीजें यहाँ पर आपको मेंशन करनी है। Next question, question number 6, टोपी ने इरफान से दादी बदलने की बात क्यों कही थी? क्या हुआ था, घर में जब उसने अम्मी बोल दिया था तो उसकी खूब पिटाई हुई थी और दूसरे दिन वो लोग जुग्राफिया का पीरियड बंक करके चले गए थे। और यहाँ क्या होता था, टोपी को इरफान की दादी बहुत पसंद आती थी, उसके साथ बात करती थी, सब कुछ करती थी। तो ये, और जहाँ टोपी की दादी थी वो एकदम सीरियस रहती थी, डांट भी पड़ती थी, सब कुछ उनको, उसको टोपी को होती थी दादी की वजह से। तो ये था कि उसको इरफान की दादी ज्यादा पसंद थी ना कि अपनी दादी। तो वो क्या उसका, इसलिए उसने बोला था कि हम लोग दादी अपनी बदल लेते हैं। तो कैसे लिखेंगे, टोपी की दादी का स्वभाव सख्त और अनुशासन प्रिय था। वे हमेशा टोपी को डांटती और फटकारती रहती थी। इसके विपरीत इरफान की दादी असीम प्यार से भरी थी। वे कभी बच्चों को डांटती नहीं थी और उनकी बोली भी टोपी को अच्छी लगती थी। वह उससे बड़े प्यार से अपने पास बिठाकर बातें करती थी। इसलिए टोपी ने दादी के इसी स्नेहपूर्ण स्वभाव के कारण इरफान से दादी बदलने की बात कही थी, क्योंकि दोनों का स्वभाव अलग था और तो जाहिर सी बात है बच्चे को जिनका स्वभाव अच्छा लगेगा वो उन्हीं को अपने पास में रखना चाहेंगे। Question नंबर 7, पूरे घर में इरफान को अपनी दादी में विशेष स्नेह क्यों था? तो क्या हुआ, पूरे घर में इरफान अपनी दादी से विशेष इसलिए रखता था क्योंकि पूरे घर में कभी ना कभी उसे कोई ना कोई डांट देता था, मगर उसकी दादी उसे कभी भी नहीं डांटती थी। तो क्या होता है, बच्चे जिससे ज्यादा स्नेह प्यार चाहते हैं या मिलता है उसके ज्यादा करीब होते चले जाते हैं। और जाहिर सी बात है बच्चे अपने दादी और दादू से, नाना नानी से ज्यादा करीब होते हैं क्योंकि उनसे उनको ज्यादा डांट नहीं पड़ती है। तो यही चीज इरफान के साथ भी थी, उसकी दादी उसे डांटती नहीं थी, खूब प्यार करती थी, तो वो सबसे ज्यादा स्नेह अपनी दादी के साथ में रखता था। इरफान की दादी के देहांत के बाद टोपी को उसका घर खाली सा क्यों लगा? अब क्या हुआ था, जब वो दोनों ये दादी बदलने वाली बात कह रहे थे तो बाहर बैठे थे, तभी उसी समय इरफान की दादी गुजर गई। ये समाचार लेकर एक नौकर आया। शाम को फिर टोपी उनके घर गया तो क्या देखा, पूरा घर में सन्नाटा था, मगर बहुत सारे लोग थे, मगर तब भी उसे वो घर खाली लगा। क्यों? क्योंकि जिस लिए वो उस घर जाता था वो बंदा ही अब वहां पे नहीं था।
तो वहां पर वो घर उसके लिए खाली था। वहां वो दीवारों के लिए तो नहीं जाता था, बाकी घर वालों के लिए नहीं जाता था, ना कोई चीज खाने पीने या खेलने जाता था। वो जाता था दादी के साथ समय एक्सपेंड करने के लिए। अब दादी नहीं थी तो उसे वो घर बिल्कुल खाली और सन्नाटा लगता था, क्योंकि वो घर अब उसके लिए किसी मतलब का नहीं रह गया था। तो इसको अब हम कैसे लिखेंगे? पूरे घर में रफन की दादी ही थी जिसे टोपी प्रेम के अटूट बंधन से जुड़ा था। वह टोपी को बहुत दुलार करती थी। वे हमेशा उसे अपने पास बिठाकर उससे बातें करती थी। अब उनके चले जाने के बाद उस घर में कोई भी दादी की तरह प्यार से बोलने वाला ना बचा था, इसलिए इरफान की दादी के देहांत के बाद टोपी को उसका घर खाली सा लगा। तो मतलब वहां सब कोई था, लेकिन तब भी टोपी को वो घर खाली लग रहा था। क्यों? क्योंकि जिनके लिए वो वहां था वो अब वहां नहीं थी, उनका देहांत हो चुका था। नेक्स्ट Question 9, टोपी और इरफान की दादी अलग-अलग मजहब और जाति के थे, पर एक अनजान अटूट रिश्ते में बंधे थे। इस कथन के आलोक में अपने विचार प्रकट करिए। कहने का मतलब है कि यहाँ पर आपका जो है आपसे आपके विचार पूछे गए। आपने पाठ पढ़ लिया कि दोनों अलग-अलग मजहब के थे, लेकिन तब भी एक अटूट रिश्ते में बंधे हुए थे। सबसे पहले समझिए कि दो पार्ट में Question आपसे पूछा गया है। पहला पार्ट समझिए, तब दूसरे का आंसर दीजिएगा। पहला पार्ट क्या है? टोपी और इरफान की दादी अलग-अलग मजहब और जाति की थी, ठीक है, दोनों की दादियां, पर एक अनजान अटूट रिश्ते से बंधी थी। क्या था वो अटूट रिश्ता? वो अटूट रिश्ता था कि वो टोपी के कारण एक दूसरे से बंधी हुई थी। टोपी एक को, एक का पोता था और दूसरा प्यार का रिश्ता था। दोनों भाई, दादी उसकी भी, टोपी की दादी भी तो उसको प्यार करती थी, लेकिन सख्ती के साथ करती थी। मगर दूसरी तरफ इरफान की जो दादी थी वो उसको वो प्यार शो करती थी। प्यार दोनों ही करते थे, बस एक शो करने का तरीका अलग-अलग था। तो ये चीज पहला इन्होंने पूछा कि इस कथन में के आलोक में अपने मतलब इस कथन पे, इस बात पर अपना अपना मत प्रकट कीजिए। क्या है? अब इसमें लेखक ने इस पाठ के अंतर्गत बताया है कि टोपी हिंदू था और इरफान की दादी मुस्लिम, फिर भी दोनों के बीच एक अटूट मानवीय रिश्ता था। दोनों आपस में स्नेह के बंधन में बने थे। जब भी टोपी इरफान के घर जाता, दादी के पास बैठता, उनकी मीठी पूर्वी बोली को उसे बहुत अच्छी लगती। तो क्या हुआ, टोपी हिंदू था और दादी मुसलमान, लेकिन अलग-अलग मजहब के होने के कारण भी वो दोनों प्यार के बंधन में बंधे हुए थे। टोपी को इरफान के घर में अपनापन मिलता है। इरफान की दादी की भावनाओं को समझने वाला भी घर में कोई नहीं था, इसलिए दोनों का रिश्ता जाति और धर्म से परे प्यार के धागे में बंधा था। यहाँ पर लेखक ने यह समझाने का प्रयास किया है कि जब रिश्ते प्रेम से बंधे होते हैं तब धर्म, मजहब और बेमानी हो जाते हैं। मतलब जब हम प्यार करते हैं तो ये धर्म, जाति और रंग रूप सब बेमानी हो जाता है। तो यहाँ पर दादी और टोपी के बीच जो प्यार था वो बिल्कुल भी ही ऐसा नहीं था कि जाति के कारण अलग हो। यहाँ पर दोनों एक दूसरे से बहुत ज्यादा प्यार करते थे।
नेक्स्ट Question, टोपी नौवीं कक्षा में दो बार फेल हो गया, बताइए ज़हीन होने के बावजूद भी कक्षा में दो बार फेल हो जाने के क्या कारण थे? मतलब वो इंटेलिजेंट, ज़हीन मतलब इंटेलिजेंट था, लेकिन तब भी वो दो बार फेल हुआ। कारण क्या था कि वो बहुत अकेलापन महसूस कर रहा था। इसके दो कारण आपको बताने हैं। तो क्या है ये दो कारण? पहला, टोपी के ज़हीन होने के बावजूद भी नौवीं कक्षा में दो बार फेल होने के निम्नलिखित कारण थे। वह भी जब वह पढ़ने बैठता मुन्नी बाबी को, बाबू को कोई ना कोई काम निकल आता, या राम दुलारी कोई ऐसी चीज मंगवाती जो नौकर से नहीं मंगवाई जा सकती, जिसे उससे पढ़ने के लिए समय नहीं मिल पाता। इस तरह से वो फेल हो गया। एक ये कारण। दूसरा, दूसरे साल में मियादी यानी टाइफाइड बुखार हो गया था और पेपर नहीं दे पाया, इसलिए वो फेल हो गया था। तो ये दो कारण थे जिसके कारण से वो नाइन्थ क्लास में दो बार फेल हुआ था। अब टेंथ वाले का ही दूसरा आपका पार्ट में क्या दिया है, टोपी नवी कक्षा में दो बार फेल हो गया, बताइए क्या है। एक ही कक्षा में दो बार बैठने से टोपी की किन भावनात्मक चुनौतियों का सामना करना पड़ा? तो ये हमारा Question है। देखिए स्टेटमेंट दो बार फेल होना था, लेकिन उसका क्या यहाँ पर बताया गया कि इस पे उस पे क्या फर्क पड़ा। क्या एक ही कक्षा में दो बार बैठने से टोपी की किन भावनात्मक चुनौतियों का सामना करना पड़ा, मतलब उसको क्या फील हो रहा था वो चीजें इसमें पूछी गई। एक ही कक्षा में दो बार बैठने से टोपी को कई भावनात्मक चुनौतियों का सामना करना पड़ा, जैसे अध्यापकों की हंसी का पात्र होता था, क्योंकि कमजोर लड़कों के रूप में अध्यापक उसका ही उदाहरण देते थे कि ये इतना वीक है। फिर फेल होने के कारण उसके कोई नए मित्र नहीं बन पा रहे थे। मास्टर उसकी किसी ना किसी बात पर ध्यान नहीं देते, किसी भी बात पर उस पर ध्यान नहीं देते थे और वह किसी से शर्म के मारे खुल के बात नहीं कर पाता था। मतलब एक तो उसके सहपाठी नहीं थे, मास्टर्स भी उसकी मजा-, मजाक उड़ाते थे, उसके एग्जाम्पल भी वीक बच्चों में देते थे। तो ये बहुत सी ऐसी चीजें थी कि बच्चा जो है वो ऐसा फील कर रहा था, उसको जो है जो इमोशनली जिसको बोलते हैं ना, इमोशनली जो है वो हर्ट हो रहा था, ये सारी चीजें उसको सामना करनी पड़ रही थी। तो यहाँ पर हमने आपको इस पार्ट में बताया कि कैसे कैसे हुआ। अब वही स्टेटमेंट पे एक और आपसे पूछा गया, क्या सेम वही है, दो बार फेल होने के कारण नवी कक्षा में दो बार फेल हुआ, तो क्या हुआ? टोपी की भावनात्मक परेशानियों के मद्देनजर रखते हुए शिक्षा व्यवस्था की आवश्यक बदलाव के सुझाव दीजिए। मतलब जो वो फील कर रहा था उस पे शिक्षा व्यवस्था में क्या बदलाव हो सकता है, इस पे आपको अपने विचार देने हैं। तो कैसे इसमें पूछा गया, बच्चे फेल होने पर भावनात्मक रूप से आहत होते हैं। भाई हमारा भी साल भर बात किया है तो हम भी ज्यादा हर्ट होंगे, जाहिर सी बात नहीं। दूसरे बस बोलते रहते हैं यार इसे पढ़ा नहीं होगा, ध्यान नहीं दिया होगा। अरे ऐसे कैसे हो भाई, साल भर हम इस चीज को पढ़ रहे हैं और फिर से हम फेल हो जाने के कारण हमें दोबारा पढ़ना पड़ेगा। तो ये हम भी इमोशनली हर्ट होते हैं, अंदर से हमें भी तकलीफ होती है।
फिर और मानसिक रूप से परेशान रहने लगते हैं, वे शर्म महसूस करते हैं। इसके लिए विद्यार्थी की पुस्तकीय ज्ञान को ही ना परखा जाए, बल्कि उसके अन, अनुभव व अन्य कार्य कुशलता को भी देखकर उसे प्रोत्साहन देने के लिए शिक्षा व्यवस्था में बदलाव किया जाए। जरूरी नहीं कि किताब का पढ़ाई अगर वो एग्जाम में नहीं लिख पाया तो उसी के बेसिस पे हम उसको फेल बोलते हैं। उसने जो अभी तक जो पूरे साल पाठ किया है उन सब चीज़ों पर ध्यान दीजिए, उसका और सब चीज़ों में कितना करिकुलर एक्टिविटीज़ में वो कितना एक्टिव है, ये और सब चीज़ों में भी जब हम ध्यान देंगे तो वो भी चीज़ें प्लस होनी चाहिए हमारे। सिर्फ खाली हम जितना एजुकेशन ले रहे हैं उसी के बारे में नहीं, इसके अलावा भी इन सब चीज़ों पर भी ध्यान दिया जाए। ये आप अपने सुझाव दे रहे हैं। फिर उसके बाद ऐसे बच्चों के लिए वैकल्पिक शिक्षा की व्यवस्था की जानी चाहिए। मतलब अगर आप फेल हो गए हो तो एक वैकल्पिक परीक्षा रखिए, हो सकता है बच्चा उसमें पास कर ले जाए, यानी ऑप्शनल। शिक्षकों को इस तरह के बच्चों को समझने के लिए उचित मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए तथा परिवार वालों को भी उनकी भरपूर मदद करनी चाहिए, ना कि उसे कमजोर कहकर उस पर व्यंग कर कसने चाहिए। यानी कि अगर बच्चा फेल भी हो जाता है तो जो टीचर्स हैं वो भी उसको अच्छे से हैंडल करें, ना कि उसका मजाक उड़ाएं, और घर वाले भी उसे इमोशनली सपोर्ट करें कि वो इस तरीके की परिस्थितियों को झेल रहा है। फिर इलेवेंथ Question क्या है, इरफान की दादी के मायके का घर कस्टोडियन में क्यों चला गया? ठीक है, कस्टोडियन अर्थात सरकारी कब्जे में क्यों गया, सरकार ने उसको क्यों हड़प लिया था। तो सबसे पहले आप बताएंगे कस्टोडियन होता क्या। सर कस्टोडियन का मतलब होता है सरकारी कब्जा होना। इरफान की दादी की मौत के समय के आसपास उनकी स्मरण शक्ति समाप्त सी हो गई थी। कहने का मतलब उन्हें याद रखने की इतनी, मतलब भूल जाता है ना, बूढ़ा हो जाता है तो इंसान भूल जाता है। उन्हें यह भी याद ना रहा कि अब उनका घर कहाँ है। उनके सारे घर के लोग कराची में रह रहे थे, इसलिए जब उनके घर का कोई वारिस नहीं रहा तो उनके मायके का घर कस्टोडियन में चला गया। तो हुआ क्या, जब पाठ हुआ तो अब उनको याद ही नहीं रहता था चीजें। तो अब कराची में घर होने के कारण जब इनको याद नहीं रहता तो वो कैसे बोले कि हम वारिस हैं। उनके घर का जब कोई वारिस नहीं मिला तो सरकार ने उसको अपने कब्जे में ले लिया, रख रख रखाव के लिए, उस जमीन पे कुछ और चीजें करने के लिए, तो इसलिए उसको कब्जे में लिया गया था। यहां पर हमने आपको आपके पाठ के सारे प्रश्न उत्तर बहुत अच्छे से समझाए। आपको एग्जाम में यही Question हो सकता आए, लेकिन थोड़ा सा टिल्ट कर दिए जाते हैं, चेंज कर दिए जाते हैं। इसलिए Question जब भी आपके सामने आए हमेशा वो एक या दो पॉइंट ऑफ व्यू से पूछे जाते हैं। कहने का मतलब एक पार्ट है या दो पार्ट है या तीन पार्ट है, कभी-कभी इस तरीके से पूछे जाते हैं। तो हमेशा जब आप कंफ्यूज हो तो सबसे पहले फर्स्ट पार्ट पढ़िए कि उस Question में क्या बोला गया है, और फिर उसके बाद उसका दूसरा पार्ट पढ़िए कि आपसे क्या लिखने के लिए कहा गया है।
तो जब भी Question आए बहुत ध्यान से, इसके लिए आपको कोई भी chapter को बहुत अच्छे से पार्ट समझने की जरूरत है। जब आप एक बार पार्ट समझ लोगे तो कोई भी Question पूछिए, बहुत ही इजीली आप उसको सॉल्व कर पाएंगे। ओके, आपको आपकी स्टडी में बहुत हेल्प हुई होगी। तो आप यही चीजें आप अपने फ्रेंड्स और अपने जो भाई बहन हैं उनके साथ शेयर कर सकते हैं कि हम मुझे इतनी पढ़ाई में हेल्प मिली है तो उनको भी मिल, मिल जाए, ये चीज़ शेयर कीजिए। तो उसके लिए जो आपको हेल्प करने के लिए क्या करना पड़ेगा, उन्हें बताना पड़ेगा, वो हमारी वेबसाइट Magnet Brains डॉट कॉम पे लॉगिन करें और वहां से अपने किसी को किसी भी क्लास में हो, कोई भी सब्जेक्ट में उन्हें परेशानी हो, सारे सब्जेक्ट्स के रिलेटेड आपको यहाँ पर मटेरियल मिलेगा, आपको वीडियोस मिलेंगे। इसके अलावा आप हमारे यूट्यूब चैनल, आप यूट्यूब चैनल पर भी हमारे वीडियो देख सकते हैं। I hope आपको बहुत मदद मिली होगी। हमारे आगे और भी वीडियोस आते रहेंगे। Thank you, bye bye.